सौश करने गई आदिवासी महिला के साथ दुसकर्म, दो दिन तक लगाया थाने का चक्कर, पिरित ने लगाया आरोख, राजनीतिक दबाव के चलते नहीं हो रही थी करवाही, नमस्कार आप देख रहें दक्खवरदार नियुज रीवा जिरे के सौहागी थाना छेतर अंतरगत एक आदिवासी महिला के साथ दुसकर्म की घटना सामने आई है महिला अपने घर से सौच के लिए बाहर गई हुई थी, इसी बीच धर्वपाल सिंग घात लगाय हुए बैठा था जैसे ही महिला को आते देखा, तो महिला का मुँ दबा कर जवरन सुनसान जगह पर ले गया और जब महिला ने बिरोध किया, तो महिला के साथ मारपीर भी की और फिर आरोपी दरिंदे ने महिला के साथ जवरन दुसकर्म किया वारदात के बाद आरोपी मौके से फरार हो गया आरोपी सरपंच का पती है आरोपी की पतनी ग्राम पंचाय टिगुरी की सरपंच है घरना की जानकारी महिला रोते विलगते घर पहुँच कर अपने पती को दी जिसके बाद महिला अपने पती संग सुहागी थाने पहुँची और सिकाय दर्ज करने की बात कही लेकिन पुलिस ने एक नहीं सुनी और दो दिनों दख थाने का चकर लगवाते रहे पिरित का आरोप है कि आरोपी त्याउथर विधान सवा छेतर से कॉंग्रेस के प्रत्याजी रमा संकर सिंग पटेल का चहेता है जिसके बचाओ के लिए नेता जी ने थाने में दवाओ बनाये रखा जिस कारण से मामला पंजी बद नहीं किया जा सका जब ख़बर सोसल मेडिया पर वारल होने लगी तो पुलिस ने आरोपी की बुरुद मामला पंजी बद कर आरोपी की तलास में जुटी है मामले को लेकर अतरिक्थ पुलिस अधिचक अनिल सोनकर ने कहा कि यह घटना 24 अक्टूबर की है जब महिला थाने आई और घटना की सुझना दी जिसके बाद पुलिस ने 376 के तहट मामला पंजीबध किया है सुझना मिली है कि आरोपी को पकड़ने के लिए एक टीम यूपी भी गई हुई है यह घटना 23 अक्टूबर की है पीरित 24 अक्टूबर को सुबर थाने आये थे और 24 अक्टूबर को दसहरा भी था उस दिन पुलिस बहुत ब्यस्त थी और महिला की रिपोर्ड महिला अधिकारी द्वारा ही की जाती है उसमें थोड़ा बिलम जरूर हुआ है क्योंकि महिला उपने रिच्छपत का कोई वहां पदस्त नहीं है देखिए रीवा से आस्टोशुकला की रिपोर्ड पाँ हमारा नहीं दावाँ नो दावाँ दान पारे की जोंगा जाए दॉट आप जैखिए जयंगी है इसमें हमें चाथा मारा लाज़ा है जात हमारा बहुत भी दिखिवा हमारे साथ उसुकिया हम पुद्धिया को मारेंगे, रिस लगम से जाएंगे परका ठाटीं के रहिए हम देश्य के पाटीं के इतरी प्लाइगे, रिस लेवार, हम को जाये रिस अब देख्षिंगे जाली दिया, माद है जाली दिया, नहीं कि शिवाइब अहुम्हे लखने कर दिसी लखाया से, शाम से हैं आ पांसरथी जुर्गा माता की हैं, अमार की काई फड़ लखाने के पती लाथ हमारें पहस्टा कर दिया, फोहाजी थाने आप लोग तरने गयातेएं, जो और प्रणी नहीं लिचिया रहे थे, पुलिस वारत क्या आखा जा रहा थे, दो देंसे बैठे थे हमोगे, वह अरहों पांसर वह बाद कर दोुछ की बोले ही, पुलिस वाले क्या बोले थे हैं? कि यह पिसर कि हम जब लिखाने गए हमारा रिकोर्ट नहीं लिखा गए हम दो दिन से हम बैठे थे वहां फिर उसके बाद हमारी रिकोर्ट दो दिन हो गया नहीं लिखी गई फिर मेडिया वालों के जडिये से हम को कुछ तहारा मिला तो पुलिस वाले क्या बोले थे क्यों नहीं लिखे रहे थे रिपोर्ट लिख के पता नहीं किसका इंतिजार कर रहे थे बार बार उनका फोन आ रहा है यह रमा संकर कौन है रमा संकर राम लखन के सपूत्र है जो आज तुनाव में लड़े हैं कांग्रेस पाल्टी से दबाव आ रहा था रिपोर्ट नहीं लिखने के लिए अच्छा तो उनका दबाव इसलिए दबाव बना रहे थे उनका रिष्टेदार है पैसा वाला है तो कहता है हमारी बस्ती नहीं बोल पा रही है इसलिए नहीं बोल पा रही है कोई कुछ नहीं बोलता क्यूंकि सब डड़े सह में हुए है हम एक हिम्मत दिकाशी से जगड़ा कर लिए बांकि आदमी बोलने वाले नहीं है इसलिए नहीं बोलते क्यूंक दबाव बना है और रमा संकर जो है वो बहुत गंदे घटिया किसीं के आदमी है जो अपने चुनाव लड़े हैं फिर भी अपने फाइदे के लिए आदमी अपने रिष्टेदार के साथ दे रहा है हम लोगों को साथ नहीं दे रहा है आपकी सयम क्या रमा संकर जी से बात हुई कुछ बात हमारी नहीं हुई लेकिन हम और जब ठाने में बैठे थे तो टी आई साहब के दोर आपको क्या बोला जा रहा था क्यों रिपोर्ट नहीं लिखी जा रही थी क्या बोल रहे थे कि बैठो अगर इधर उधर करोगे तो जैसे फोन बगएर आ जाता था तो हमको गाली देते थे बोलते थे कि अभी कात तेरो को साले अंदर कर दूँगा आपको खोद अंदन करने की बात कर रहे थे कितने दिनों बाद आपकी रिपोर्ट लिखी गई थी? हमारा दो दिन के बाद नहीं दूसरे दिन रात में आठ आठ पाढ़े आठ बज़े रिपोर्ट लिखी गई है 23 अक्टूबर की अगटना है एक महिला स्वागी थाना छेतन तरगत सौच के लिए के लिए घर से बाहार गई थी सौच के दौरान एक इस्थानी धरमपल पटैल नाम का वेक्तिव उसके साथ दुसकरम किया महिला जब घर वापस आई उसके पती दुरगा उस्थो में पूजन के लिए गय थे उनके आने पर महिला ने अपनी गटना करम को पूरा बताया जिसके उसके पती उसके घर गए मारपीट करने के लिए मारपीट होने लगी लोगों ने बचाव किया वो भाग गया अरोपी इसके बाद दूसरे दिन दिनांग 24-10-2023 को महिला अपने पती के साथ थाना स्वाहागी में गई और इस बात की सूचना थी जिस पर थाना स्वाहागी में 376 भारती दन्विदन का अपराद पंजीवत किया गया है जिसकी वीवेशना थाना पर बाईश्वयम कर रहे है आज धरमपाल नाम है संबत है वो सरपंच पती है और आज एक टीम जो है हमारी उत्तर प्रदेश गई है पकड़ने के लिए सूचना मिली थी तो पाटी गवा होना है जैसे ही ग्रिपतारी होती तो आगे पूस्ताज करने के बाद जो जानकारी होगी आपके साथ सियार की वह किसी अस्थानी नेता का फोन आया दो दिन तक मामला पंजीवत दिने की आगया दिनांग 23 की घटना है और वह 24 को सुबह आये है तो उसकी सूजना पर रेप महिला थाना अधिकारी द्वारा की जाती है उसमें थोड़ा विलम जरूर हुआ है क्योंकि महिला जो उपनिरिक शक्पत का कोई वहां पदस्त नहीं है तो दीगर थाने से बला करके उनकी काईमी कराई गई है कोई विलम नहीं हुआ जानकारी जो आप बता रहे हैं ऐसा सत्य नहीं है महिला के आने पर तत्काल जो है कारवाही हुई है और जो बेस्ट पासिबिल था पुलिस के सामने वह कारवाही उनकी लिए की गई है